हेलो स्टूडेंट, मैं हूं सूरज और मैं पुनः आपके बीच में लेकर के आया हूं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। तो इस वीडियो में आप अंत तक बने रहेंगे ताकि आपका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का जो सीरीज़ मैं स्टार्ट किया हूँ ये आपको जो है वो बारी बारी से मिलते रहे वन बाय वन करके। साथ में मैं आंसर्स भी बताऊंगा और आपको टाइम दूंगा कि आप स्क्रीन पर क्वेश्चंस को पढ़ लें और उसके आंसर्स को दें। तो चलिए, सबसे पहले जो स्क्रीन पर दिख रहा है क्वेश्चंस वो है दाढ़ी बनाने में प्रयुक्त होने वाले दर्पण का नाम बताएं। हालांकि इस क्वेश्चंस का आंसर आप लोग जान रहे होंगे, इसका आंसर होगा अवतल दर्पण। बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन है कि स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का विचलन जो है वो अधिक होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो आप बताइए गेस करके कि क्या होगा, लाल, हरा, पीला या बैगनी। तो इसका आंसर चला जाएगा वो डी नंबर के साथ, बैगनी होगा। और अगर आप टेस्ट देने के इच्छुक हो तो आप क्या करोगे, मेरे आवाज़ को म्यूट कर दीजिएगा और उसके बाद फिर आप जो है ना इसका टेस्ट दीजिए अपने से, और उसके बाद बारी बारी से आप आंसर्स मिला लीजिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए कि विद्युत चुंबक बनाने में किस पदार्थ के छड़ का उपयोग किया जाता है। तो विद्युत चुंबक बनने में इस्पात का, पीतल का या नर्म लोहे का, या इनमें से कोई नहीं। विद्युत चुंबक जो होता है वो हमेशा नर्म लोहे का बना होता है। तो इसका आंसर चला जाएगा सी नंबर के क्वेश्चंस के साथ में। अगला क्वेश्चन है आर ओम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोधकों को समांतर क्रम में यदि जोड़ देगा तो उसका समतुल्य प्रतिरोध का मान क्या होगा। ए नंबर, इसमें जो है ना ए नंबर ऑप्शन दिया है, बाद में कि बी और सी जो है ऑप्शंस को साइलेंट कर दिया है गलती से, लेकिन इसका जो आंसर है इनमें से कोई नहीं होगा, डी नंबर ऑप्शन चला जाएगा। अगर यहाँ पर अगर होता ऐसा कुछ भी तो इसमें लिखा हुआ रहता कि एन बाई are, इसका जो वैल्यूज़ हो जाता वो क्या हो जाता है, एन बाई are हो जाता। अगला क्वेश्चन है कि जो लघु पतन होता है यानी शॉर्ट सर्किट अगर हो जाता है किसी आ, किसी समय जो है किसी परिपथ में अगर शॉर्ट सर्किट होता है तो विद्युत धारा का जो मान होता है उस पर क्या असर पड़ता है कि कम हो जाता है, स्थिर रहता है या बहुत अधिक हो जाता है। तो ये आपको बताना है कि निरंतर जो है वो बदलते रहता है। तो इसमें जो है जिस समय की लघु पतन की घटना घटती है उस समय उसका जो मान हो जाता है वह क्या हो जाता है, बहुत अधिक हो जाता है, धारा का मान जो है वो बहुत अधिक हो जाता है। अगला क्वेश्चन जो है वो है, अगला क्वेश्चन है कि ना नाभिकीय विखंडन को नियंत्रित करने के लिए यानी कि विखंडन अभिक्रिया जो होता है रिएक्टर्स में उसको नियंत्रित करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। अच्छा, लोहे के छड़ का, स्टील के छड़ का, कैडमियम के छड़ का या एल्युमिनियम के छड़ का। तो इसका जो आंसर चला जाएगा वो आप गेस करके भी बता सकते हैं। तो इसका आंसर चला जाएगा कैडमियम के छड़ का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि हमारी जो आकाश गंगा है इसकी आकृति क्या, आकृति किसके समान है, दीर्घवृत्तीय है, वृत्तीय है, परवलीय है या सर्पिल है। तो इसमें से आपको आंसर्स बताना है कि कौन सा आंसर इसका सही होगा। थोड़ा सा समय दे देते हैं आपको, आप आंसर्स को गेस कीजिए और बताइए। तो इसका जो आकृति है वो कैसा है, सर्पिल आकार की है ये।
डी नंबर ऑप्शंस के साथ चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अम्ल राज में एच सी एल एवं H N O three nitric acid जो होता है, इसका जो अनुपात होता है वो कितना होता है? तो एच सी एल जो है वो तीन भाग होता है एच सी एल और एक भाग होता है नाइट्रिक एसिड। तो इसका जो आंसर चला जाएगा वो ए नंबर ऑप्शंस के साथ चला जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस, किसी उदासीन घोल का पीएच मान जो है वो कितना होता है? तो कोई भी उदासीन विलयन जो होता है उसका पीएच मान आपको इसमें से बताना, सेवन होता है, थ्री होता है, दस होता है या आपको फाइव होता है। तो इसमें से आपको बताने हैं आंसर्स, आप बता सकते हैं हमारे आवाज़ को म्यूट करके। तो इसका आंसर चला जाएगा ए नंबर ऑप्शन सेवन के साथ होता है। इसमें देखिए डबल बॉन्ड है, वो जो एरो जैसा दिया हुआ है, थोड़ा सा गिब्स का साइन जैसा है यहाँ पे, तो वो यहाँ पे आ, वो डबल बॉन्ड है, double bond C double bond O जो है वो क्रियाशील मूलक है का नाम बताना, कौन सा क्रियाशील मूलक है। तो ये आपको बताना है कीटोन है, अल्कोहल है, ईथर है, उथर लिखा गया है, ईथर है या एल्डिहाइड है, आपको इसमें से आंसर बताने हैं। तो ये जो ऑप्शन आते हैं जिसमें कि इस तरह से लिखा हुआ रहे single bond C single bond और ऊपर पे ओ कर दे, इस तरह से भी अगर कर दे तो याद रखेंगे यदि सी ओ है और डबल बॉन्ड है सी उसके बीच में और कोई भी इसमें मटेरियल्स और नहीं है तो वो कीटोन होंगे। ठीक है, वो क्या होंगे, कीटोन होंगे। क्रिटॉन लिख दिया गया है इसमें, लेकिन कीटोन होगा, इंग्लिश वाला जो प्रोनाउंसिएशन वो सही है। अगला देखिएगा इसमें क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कार्बनिक यौगिक में कौन सा यौगिक जो है एल्काइन है। एल्केन, एल्कीन, एल्काइन होता है, तो एल्काइन का इसमें पूछा गया तो एसिटिलीन, मेथेन, हाँ इथाइल अल्कोहल होना चाहिए और आ, क्या कहते हैं क्लोरोफॉर्म। तो इसमें से कौन होगा इसका आंसर, तो ए नंबर ऑप्शन एसिटिलीन के साथ चला जाएगा, आंसर ए नंबर ऑप्शन के साथ चला जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि कैल्शियम के परमाणु की संख्या बताइए। कैल्शियम के परमाणु की संख्या बहुत ही इजी सवाल है, आपको आप बता सकते हैं आसानी पूर्वक कैल्शियम का परमाणु संख्या कितना होता है। कैल्शियम का परमाणु संख्या होता है ट्वेंटी, यानी कि ए नंबर ऑप्शन के साथ चला जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल का अनुसूत्र बता रहा है कि अनुसूत्र कौन सा है, इसमें से आपको बताना है। C two H five O H होगा, C H three O H होगा, या सी टू एच सिक्स होगा, या C H three C C H three O C H three होगा। तो इसमें से आपको बताना है इथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला कौन सा होगा। तो इसका ए नंबर ऑप्शन जो है सी Two H five O H जो है इसका फार्मूला जो है वो सही है, ए नंबर ऑप्शन के साथ चला जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है कि इथीन के एक अणु में कार्बन के दो परमाणुओं के बीच में जो कितने बंधन रहते हैं, मतलब तो इसमें जो है ना इथीन किसका है, एल्केन एल्कीन का है, इथीन एल्केन एल्कीन का है, तो इसमें एल्कीन में हमेशा कैसा रहता है, डबल बॉन्ड रहता है, तो कार्बन परमाणुओं के बीच हमेशा क्या होगा, दो कार्बन परमाणु के द्विबंधन यहाँ पर होगा, डबल बॉन्ड होगा, तो ए नंबर ऑप्शन के साथ चला जाएगा। ठीक है, अगला देख लेते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है, ये बायोलॉजी का पोर्शन है, बायोलॉजी के क्वेश्चंस को ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि आपको बायोलॉजी के क्वेश्चन इसलिए ध्यान से देखने पड़ेंगे क्योंकि बायोलॉजी में आपको टू द फैक्ट याद रखना पड़ता है, और चीज़ों में फिजिक्स में और केमिस्ट्री में तो दिमाग लगाने की आवश्यकता अधिक पड़ती है, लेकिन इसमें जो है टू द फैक्ट आपको याद रखना ही पड़ता है। तो यहाँ पर जो है पहला क्वेश्चन जो है वो क्या कहता है, पहला क्वेश्चन कहता है कि पौधों में श्वसन की क्रिया के अंतर्गत ए डी पी लिख दिया गया है या कि ए टी पी होना चाहिए। ठीक है, ए टी पी के टुकड़े में कितनी ऊर्जा मुक्त होती है, मतलब ए टी पी जो टूटता है, टूटने में जो है ना वो कितनी ऊर्जा मुक्त होती है। तो आप यहाँ पर है तीस पॉइंट फाइव किलो मोल पर मोल के हिसाब से होता है, तो इस हिसाब से दिया गया है तीन सौ तीन सौ पाँच किलो पर मोल। किलो के जगह पर यहाँ पर केवल और केवल जो है ना कैलोरी होना चाहिए, इतना कैलोरी पर मोल होना चाहिए। तो ये जो यूनिट है यहाँ पर जो लिखा है वो भी गलत लिख दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको आप लोग सही कर लीजिएगा, क्या होगा, कैलोरी होगा, इतना कैलोरी पर मोल के हिसाब से जो है ऊर्जा खर्च होता है। तो यहाँ पर पहला नंबर ऑप्शन के साथ कौन सा जाएगा, तो तीस पॉइंट फाइव जो है ना कैलोरी पर मोल के हिसाब से जो है वो टूटने पर ऊर्जा देता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति प्रकृति में ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है। तो प्रकृति, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, संयोजन क्रिया द्वारा, प्रकाश संश्लेषण या अपघटन के द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर चला जाएगा वो चला जाएगा क्या, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं, और उसी तरह से अगला क्वेश्चन भी रिपीट हो गया है, दोनों सेम क्वेश्चंस हैं, और इसके जो आंसर होंगे मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं, कोष्ठ का मतलब कितने पार्ट में इसका जो बटा हुआ रहता है, कितना चेम्बर रहता है, एक तरह से चेम्बर, कोष्ठ का मतलब होता है क्या, चेम्बर, कितना चेम्बर रहता है। तो मनुष्य का जो हृदय होता है उसमें कुल मिलाकर के कितने होते हैं, चार चेम्बर होते हैं। जो दो पैर पे चलने वाले जीव है ना, उन सभी में क्या होगा, जो है चार चेम्बर होते हैं। ये एक तरीका है याद करने का, आप इस तरीके से जो है उसको याद कर सकते हो। और जो जीव जो है पानी में भी रहते हैं और दोनों में अप डाउन अप डाउन करते रहते हैं, तो उसमें तीन चैम्बर रहते हैं जो दोनों में अप डाउन करता रहता है। और जो केवल और केवल पानी में रहता है उसमें केवल दो चैम्बर रहते हैं।
तो यहाँ पर अगला देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है कि वृक्क की संरचना, वृक्क जो होता है, वृक्क यानी कि किडनी जो होता है, किडनी की जो संरचना यानी स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल इकाई जो है, फंक्शनल यूनिट जो है वो क्या कहलाता है, ठीक है। तो इसका जो आंसर सीधे ही बताता हूँ मैं, इसका जो आंसर है वो नेफ्रॉन होता है, यानी कि डी नंबर ऑप्शन जो है इसका चला जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है तो मैं नहीं चाहता कि वीडियो लंबा हो, इसलिए मैं बता देता हूँ कभी-कभी आंसर सबको डायरेक्टली। अगला क्वेश्चन है आपका कि मनुष्य में युग्मज जो है कितने गुण, कितने जो है वो इसमें गुणसूत्र जो है ना उसके कितने युग्मज होते हैं, तो इसमें तेईस जोड़ा जो है युग्मज पाया जाता है मनुष्य में। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि इसमें, इसमें से कौन जो है ना प्रकाश संश्लेषी अंगक है। तो देखिए प्रकाश संश्लेषी अंगक जो है वो कौन होगा, पत्ती होगा। आ, हरित लवक एक पदार्थ पाया जाता है पत्तियों के भीतर में, और स्टोम, स्टोमा जो है वो एक भाग है जिससे कि ग्रहण होता है, यानी कि सो आ, आप एक तरह से कह सकते हैं एक्स्ट्रा पानी वगैरह निकलता है या अवशोषण होता है, इस तरीके का काम जो है ना वो ये करता है, या ऑक्सीजन को ग्रहण करता है। ये इस तरीके का ऑक्सीजन को ग्रहण या कार्बन डाइऑक्साइड को त्यक्त करने वाला जो भाग है वो स्ट्रोमा वाला पार्ट्स है। लेकिन यहाँ पर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है वो कहाँ से होती है, तो पत्तियों से होती है। तो इस प्रकार से मैंने एक शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आपके सामने मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को रखा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाले तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तब तक के लिए बाय बाय।